कि भगट टेक्नो आईटी सोलुशन में आपका स्वागत है कि मैं आपका दोस्त अधित्य पेंडित अज में आप लोग को ऑडर इंवाइस में ऑडर में एक्सेप्ट करने के बाद जो इंवाइस जन्रेट करते हैं वह कैसे बनाते हैं उनका पूरा प्रोसीडियर और साथ में जो टैक्सेबल इमाउन का प्रॉब्लम आता है वह एर जो आती है उसके लिए आपको टैक्सेबल एमाउट कालपलेट कैसे करना है जैसे कि हम लोग यहां पर देख रहें में यह आपके इंवोईस अपनिया ढदिया है जो मेरे पास इंवाइस था देखेंगे तो यहां फे इंवर्ज की पॉपी है यह टूटल एमांट है और जो टैक्सप्रमांट है वह 243906 है उसके उपर 12 परसंट जी एस्टी लगए 273171 कि इंवर्ज को मैंने यहां पर अप्लोड कर दिया है इंवर्ज का नंबर एक्सेबल का इंवर्ज डेट फिलिंग अड्रेस डेट ऑफ डिस्पैच मैनुवल कैसे आपका डिस्पैच था तो मेरा मैनुवल था इसलिए मुझे डिटेस नहीं डालना पड़ा बैंक अकॉंट न स्प्लाइब करें दो इंट्र यहां पर आपके वार्फ यहां से अप्लूड करें गए एड़ करके मुझे जोरत नहीं है तो तरो मुझे 118 यहां पर डाल दिया है और यह जो 243906 डाल दिया मैंने और यहां पर जैसे डिटेस डाल दिया तो मुझे यहां पर यहां पर प्लीज इंटर करेक्ट टेक्सेबल एमाउंट जो है यह करेक्ट नहीं है यह मेरा गलत डाल हुआ इसके उपर 12% equal to 273,170 होना चाहिए तो यह तो मुझे मेरा फाइनल फिगर पता है 273,170 हम इसके उपर टेक्सेबल वेलू निकाल सकते हैं कैसे निकालेंगे देखें यहां पर हम लोगोंने डाल के रखा है 273,170 यह मेरा टेक्सेबल वेलू है और तो हम लोग हमारे पास यह GST कितना है 12% यह मेरा GST तो 12% GST है इसलिए 12% that means जिदी हम लोग इसको नॉर्मल में calculate करेंगे तो 1.12 होता है तो हमने क्या क्या जो amount है यह जो figure है इस figure के उपर से 1.12 को divide कर दिया रहे है तो मेरा जो amount आया यह मेरा taxable value है अभी आपको जो चेक करना है इसके उपर 12% आप लगा दीजी सेम इसके उपर 12% लगा दिया यह figure और आपको यह figure देखे दोनों सेम आ चुका यह मेरा proper taxable value अभी देखिए आपे हम लोग वही value लगाते हैं अभी इंवर्स गलत था 243906 का था और हमारा actual figure कितना आना चाहिए था 243906 होना चाहिए था और इसने जो बिल में है वो 906 है हमारा होना चाहिए था 901.80 यहां पर डालते हैं 901.80 डालके इसको प्रिवियो करते हैं अभी देखिए taxable value का प्राविम हो जाएगा यह system enable एक जनरेट हो रहा है तो इसको हम से repeat करते हैं फिर से refresh करते यह clear हो जाएगा इसके वज़े से problem आया इसको फिर से login करके आपको पुरा प्रोसीजर है यहां पर मुझे orders में मिलेगा यह invoice मैंने accept कर लिया है इसलिए order accepted बता रहा है अब यहां पर जाएंगे view details में जाने का जनरेट कर रहें सबसे पहला इंवर्स अप्लोड करेंगे जो मेरा कॉपी है इनवर्स का इनवर्स के कॉपी में कोई भी space या फिर कोई भी character नहीं होना चाहिए इसलिए आप ऐसा कोई भी इनवर्स का file name में रहेगा तो यह file upload नहीं होगा उसके लिए आपको इनवर्स करेंगा तो देखिए यहां पर मेरा जो नाम है उसमें कोई भी space बगरा या कोई इस्पेसर करेक्टर नहीं और PDF के फॉर्मेट में अपलोड इनवाइस नंबर इनवाइस नंबर मेरा है 102 से 102 इनवाइस डेट आज का ही है बिलिंग अड्रेस इसमें डाला था मौड अपडिस्पेच में हैंड तो हैंड दिया है इसलिए मैनुवल इकांट नंबर आटमेटिकली अप्डेट हो गया लेस अप्सप्लाइं लोकेशन लेस अप्डिस्पेच महारास्टा का ही मेरा ब इस अब यहां पर डालते थे सप्लाइक कॉंटिटी मुझे एक सट्रा कॉंटिटी का उडर था और एक सट्रा कॉंटिटी दे रहें एक सेबल एमांट फिर से यहां पर आ गया हमारा वेलू हम लोग यहां से चेक कर लेंगे एक बाद 272 243 901.80243 901.80 GST है 12% डाल दीजिए HSN code है तो डालिए यह तो नॉट अप्लिकेबल नंबर्स में है यह मेरा नंबर्स कोई एरेज जनरेट नहीं करेगा और डारेक्ट मेरा इन्वाइस जनरेट यह इन्वाइस मेरा जनरेट इसको एकसेप्ट किजिए और आपको एक रिफ्रेंस नंबर आ जाएगा इसके बाद इसके लिए प्राब्लम दिया इसमें अभी हम इसको करते हैं एकसेप्ट क्लियेट कि मेरा क्रेफ्रेंस नंबर आ अभी यहां तक हमारा इन्वाइस का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है मुझे फिर से वह बोल रहा है जैम इन्वाइस नॉट है इसके प्रोसे नहीं हो जाता उट्रीपी से वह बोलेगा वह का मिलेगा मुझे से अडर्स में जाके शिप्मेंड वाइच यहां जाना है और यहां से मुझे ओटीपी से यहां से वेरिफाइब आ पर या फिर अफिर अप्डेट डिलिवरी जिदे आपने डिलिवरी यहां एक कर दिया है आप यहां से डिलिवरी का डिकेल्स अप्लोड कर सकते हैं वेरिफाइब होने के बाद कि यहां पर फिर से ओपी जाएगा पी लेंगे और बाद में हम यहां से तदे मुझे इंवईस के मिल गया है कभी भी हम बाद में इसको अप्डेट कर तक हमारे पास यह प्रोफाइल में रेजिस्ट्रेशन जो भी आपको काम काम का भी कॉंट्रेट लेते हैं आप हमें निछे डिटेल्स पे कॉंट्रेट कर सकते हैं जो आपको डिटेल्स अभी बिस्क्रिप्शन में जाएगा